नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टू The Point चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में SSC cgl एग्जाम में पूछे गए प्रीवियस ईयर प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। आप सभी लोग इस क्लास को पूरा ध्यान से देखिए, देखिए किस प्रकार के प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। इस क्लास में दोस्तों सामान्य जागरूकता के टॉप 50 प्रश्नों को देखेंगे जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, रेशम के कीड़े किन पर पलते हैं? ऑप्शन है तुलसी के पत्ते, करी के पत्ते, गुलाब के पत्ते, मलबरी के पत्ते। देखिए दोस्तों, रेशम के कीड़े मलबरी या सहतूत के पत्ते पर पलते हैं, इसलिए डी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न देखेंगे, भारत में छिपी बेरोजगारी मुख्य रूप से किस क्षेत्र में है? ऑप्शन है कृषि क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र में, फैक्ट्री क्षेत्र में, शहरी क्षेत्र में। सबसे पहले दोस्तों छिपी बेरोजगारी देखेंगे। देखिए दोस्तों, छिपी बेरोजगारी वह स्थिति है जिसमें श्रमिक आवश्यकता से अधिक कार्य कर रहे होते हैं। इस प्रकार की बेरोजगारी दोस्तों भारत में कृषि क्षेत्र में पाई जाती है, इसलिए ए ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसको विश्व बैंक भी कहा जाता है? ऑप्शन है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक, विश्व व्यापार संगठन, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ। देखिए दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक को विश्व बैंक भी कहा जाता है। बी ऑप्शन आपका राइट है। विश्व बैंक एक दोस्तों विशिष्ट वित्तीय संस्था है। इसका मुख्य उद्देश्य राष्ट्रों को पुनर्निर्माण एवं विकास के कार्यों में आर्थिक सहायता देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, प्लेइंग इट माई वे पुस्तक किसकी आत्मकथा है? ऑप्शन है सचिन तेंदुलकर, वीवीएस लक्ष्मण, सौरव गांगुली, चेतन चौहान। देखिए दोस्तों, प्लेइंग इट माई वे पुस्तक ये सचिन तेंदुलकर की आत्मकथा है, इसलिए ए ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। ये सभी प्रश्न प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं। उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? ऑप्शन है एनी बेसेंट, मायावती, विजयलक्ष्मी पंडित, सुचेता कृपलानी। देखिए दोस्तों, उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी थी। डी ऑप्शन आपका राइट है। याद रखिएगा, उन्नीस से उन्नीस सौ सड़सठ तक यह उत्तर प्रदेश राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। निम्न में से कोयले का सबसे शुद्ध रूप क्या है? ऑप्शन है एंथ्रेसाइट, काजल, ग्रेफाइट, लकड़ी का कोयला। देखिए दोस्तों, कोयले का सबसे शुद्ध रूप एंथ्रेसाइट है। ए ऑप्शन आपका राइट है। एंथ्रेसाइट कोयले की सबसे अच्छी किस्म है। इसका रंग काला होता है और हाथ में लेने पर काला नहीं करता। आगे बढ़ते हैं, दिलवाड़ा के जैन मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा। देखिए दोस्तों, दिलवाड़ा के जैन मंदिर राजस्थान में स्थित है। सी ऑप्शन आपका राइट है। दिलवाड़ा जैन मंदिर राजस्थान के सिरोही जिले के माउंट आबू नगर में स्थित है। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, डाट्स नामक इलाज किस बीमारी के लिए किया जाता है?
ऑप्शन है पोलियो, एड्स, हेपेटाइटिस, क्षय रोग। देखिए दोस्तों, डॉट्स नामक इलाज क्षय रोग के लिए किया जाता है। डी ऑप्शन आपका राइट है। क्षय रोग दोस्तों माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक जीवाणु के संक्रमण से होता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। पोलियो की बात करते हैं तो पोलियो एक विषाणु जनित रोग है, इसके संक्रमण को रोकने के लिए पोलियो का टीका दिया जाता है। हेपेटाइटिस की बात करते हैं तो हेपेटाइटिस भी एक विषाणु जनित रोग है, हेपेटाइटिस बी के विरुद्ध टीका उपलब्ध है। और दोस्तों एड्स की बात करते हैं तो यह एचआईवी के संक्रमण से होता है, इसका कोई उपचार अभी तक उपलब्ध नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तालीकोटा के युद्ध के समय विजयनगर साम्राज्य में कौन से राजवंश का राज था? देखिए दोस्तों, तालीकोटा के युद्ध के समय विजयनगर साम्राज्य में संगम राजवंश का राज था। ए ऑप्शन आपका राइट है। तालीकोटा का युद्ध 1565 में दक्कन की सल्तनतों और विजयनगर साम्राज्य के बीच हुआ था। यह लड़ाई दोस्तों राक्षस तांगड़ी नामक स्थान पर लड़ी गई थी और इस युद्ध में विजयनगर साम्राज्य को हार का सामना करना पड़ा था। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, पोलो या चौगान खेलते समय निम्न में से किस सुल्तान की मृत्यु हो गई थी? तो देखिए दोस्तों, पोलो या चौगान खेलते समय सल्तनत काल के प्रथम शासक कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई थी, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी तल के नीचे के पिघले हुए पत्थर को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है बेसाल्ट, लावा, मिट्टी, मैग्मा। देखिए दोस्तों, पृथ्वी तल के नीचे के पिघले हुए पत्थर को मैग्मा कहा जाता है। डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा घटक प्रवर्धक साधन के रूप में प्रयुक्त होता है? ये सभी प्रश्न दोस्तों प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, इसलिए आप लोग इसे ध्यान से देखते हुए चलिए। तो देखिए दोस्तों, ट्रांजिस्टर का उपयोग प्रवर्धक साधन के रूप में होता है, इसलिए डी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, दो पक्षों के बीच संप्रेषण करने का एक ऐसा समझौता है जो यह बताता है कि संप्रेषण कैसे किया जाए। तो देखिए दोस्तों, प्रोटोकॉल दो पक्षों के बीच संप्रेषण करने का एक ऐसा समझौता है जो यह बताता है कि संप्रेषण कैसे किया जाए। डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, विरंजक पाउडर को तैयार करने में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? ऑप्शन है ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन। देखिए दोस्तों, विरंजक पाउडर को तैयार करने में प्रयुक्त होने वाली गैस क्लोरीन है, इसलिए डी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, ओजोन परत में रिक्तीकरण किसके कारण होता है? ऑप्शन है nitrous oxide, carbon dioxide, chlorofluorocarbon, methane. तो देखिए दोस्तों, ओजोन परत में रिक्तीकरण क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण होता है। सी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। सरिस्का और रणथंभौर निम्न में से किसका सुरक्षित स्थान है? ऑप्शन है सिंह, हिरण, बाघ, भालू। देखिए दोस्तों, सरिस्का और रणथंभौर ये बाघ का सुरक्षित स्थान है। सी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, अंतर्राष्ट्रीय समझदारी के लिए दिया जाने वाला जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? तो देखिए दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय समझदारी या इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग के लिए दिया जाने वाला जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद द्वारा दिया जाता है। डी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, फास्फोरस को पानी में क्यों रखा जाता है? ऑप्शन है क्योंकि उसका ज्वलन तापमान बहुत अधिक होता है, क्योंकि उसका ज्वलन तापमान बहुत कम होता है, क्योंकि उसका क्रांतिक तापमान अधिक होता है। देखिए दोस्तों, फास्फोरस को पानी में इसलिए रखा जाता है क्योंकि उसका ज्वलन तापमान बहुत कम होता है। बी ऑप्शन आपका राइट है। याद रखिएगा, फास्फोरस जो होता है, विशेषकर सफ़ेद फास्फोरस वायु की उपस्थिति में कम तापमान पर भी मंद दहन द्वारा धीरे-धीरे प्रज्वलित होता रहता है। इसीलिए इसको अभिक्रिया से बचाने के लिए इसे जल में डुबोकर रखा जाता है। बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, माउंट आबू स्थित मशहूर दिलवाड़ा मंदिर निम्न में से किस समुदाय का पवित्र तीर्थ स्थल है? ऑप्शन है बौद्ध, जैन, सिख, पारसी। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन जैन धर्म। याद रखिएगा, राजस्थान में माउंट आबू स्थित दिलवाड़ा का जैन मंदिर जैन समुदाय से जुड़ा हुआ है। यह पांच मंदिरों का एक समूह है। ये राजस्थान के सिरोही जिले के माउंट आबू नगर में स्थित है। इन मंदिरों का निर्माण दोस्तों ग्यारहवीं और तेरहवीं शताब्दी के मध्य हुआ था। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। आवाज की माप का मात्रक क्या है? ऑप्शन है डेसिबल, हर्ट्ज, एम्पलीफायर, इनमें से कोई नहीं। देखिए दोस्तों, आवाज की माप डेसिबल में की जाती है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। हर्ट्ज दोस्तों ये आवृत्ति का मात्रक है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, रेफ्रिजरेटर में सामान्यतः किस शीतलक का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है अमोनिया, नाइट्रोजन, फ्रेयान, ऑक्सीजन। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन फ्रेयान। याद रखिएगा, रेफ्रिजरेटर में सामान्यतः फ्रेयान नामक शीतलक का प्रयोग किया जाता है, जो एक प्रकार की सीएफसी गैस है। यह गैस दोस्तों अक्रिय होने के कारण स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नहीं होती, परंतु ओजोन परत के क्षय का कारण बनती है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉनिक्स में आईसी का पूर्ण रूप है। देखिए दोस्तों, आईसी का पूर्ण रूप इंटीग्रेटेड सर्किट होता है, इसलिए सी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, निम्न में से किसे गांधी जी अपना राजनैतिक गुरु मानते थे? देखिए दोस्तों, गांधी जी ने अपनी आत्मकथा में गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु बताया था, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है, गोपाल कृष्ण गोखले।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम प्रारंभिक शिक्षा के मूल अधिकार के रूप में होने से संबंधित है? तो देखिए दोस्तों, भारत के संविधान में छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के अनुसार अनुच्छेद 21 में एक नया भाग 21 ए जोड़ा गया, जिसमें राज्य को 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराने का प्रावधान किया गया है। यहाँ पर दोस्तों सी ऑप्शन आपका राइट है, छियासीवां संविधान संशोधन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, पन्नालाल घोष निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? देखिए दोस्तों, पन्नालाल घोष ये प्रसिद्ध बांसुरी वादक थे, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। इनका मूल नाम दोस्तों अमल ज्योति घोष था और ये अलाउद्दीन खान के शिष्य थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, रियो शिखर सम्मेलन का संबंध किससे है? देखिए दोस्तों, रियो शिखर सम्मेलन का संबंध जैव विविधता पर सम्मेलन से है। ए ऑप्शन आपका राइट है। याद रखिएगा, वर्ष उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन में जैव विविधता की मानक परिभाषा अपनाई गई थी और यह सम्मेलन जैव विविधता, पर्यावरण सुरक्षा एवं विकास से संबंधित था। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते हुए चलिए। ये सभी प्रश्न प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं। निम्न में से किस अनुच्छेद की कार्यप्रणाली के तहत भारतीय संविधान में संशोधन किया जा सकता है? तो देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की कार्यप्रणाली के अंतर्गत भारतीय संविधान में संशोधन किया जा सकता है। भारतीय संविधान में संशोधन प्रणाली को दक्षिण अफ्रीका के संविधान की तर्ज पर स्वीकार किया गया है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। विजयनगर शहर और किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए दोस्तों, विजयनगर शहर हम्पी के नाम से जाना जाता है। सी ऑप्शन आपका राइट है। याद रखिएगा, हम्पी विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। हरिहर एवं बुक्का नाम के दो भाइयों ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं। तुगलक राजवंश के किस सुल्तान ने चांदी के सिक्कों के स्थान पर तांबे के सिक्के चलाए थे? देखिए दोस्तों, मोहम्मद बिन तुगलक ने चांदी के सिक्कों के स्थान पर तांबे के सिक्के चलाए थे। बी ऑप्शन आपका राइट है। याद रखिएगा, मोहम्मद बिन तुगलक तुगलक वंश का शासक था जो अपनी सुधार योजनाओं के लिए प्रसिद्ध था। इसे भी आप लोग याद रखिएगा। निम्न में से कौन सा क्षेत्र ऐसा है जहां पर भूकंप आने की संभावना सबसे अधिक है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन, गंगा ब्रह्मपुत्र घाटी। याद रखिएगा, गंगा ब्रह्मपुत्र घाटी ऐसा क्षेत्र है जहां भूकंप आने की संभावना सबसे अधिक है, क्योंकि ये क्षेत्र हिमालय के सीमांत क्षेत्र में स्थित है, जहां भारतीय प्लेट यूरेशियन प्लेट में समाविष्ट है। बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, कम तापमात्रा पर सीसा किस रूप में व्यवहार करता है?
देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, श्रेष्ठ चालक के रूप में। कम ताप मात्रा पर सीसा श्रेष्ठ चालक के रूप में व्यवहार करता है। बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, नेटवर्क में संक्षिप्त संदेश जो एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन को जाता है क्या कहलाता है? देखिए दोस्तों, नेटवर्क में संक्षिप्त संदेश जो एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन को जाता है टोकन कहलाता है। ए ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा एक प्राकृतिक पॉलीमर है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है डी ऑप्शन, स्टार्च एक प्राकृतिक पॉलीमर है। डी ऑप्शन आपका राइट है। याद रखिएगा, स्टार्च, लकड़ी एवं रबर आदि एक प्राकृतिक पॉलीमर है। प्राकृतिक पॉलीमर को पौधों एवं जीवधारियों से प्राप्त किया जाता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा स्तनधारी जानवर अंडे देता है? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है प्लेटिपस। प्लेटिपस दोस्तों एक स्तनधारी जानवर है जो अंडे देता है। डी ऑप्शन आपका राइट है। प्लेटिपस एक अनोखी ऑस्ट्रेलियाई प्रजाति है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, अकबर का मकबरा किस स्थान पर स्थित है? देखिए दोस्तों, अकबर का मकबरा आगरा के समीप सिकंदरा में स्थित है, इसलिए ए ऑप्शन आपका राइट है। इसका निर्माण दोस्तों 1604 से 1613 ईस्वी के मध्य किया गया था। यह मकबरा 119 एकड़ में फैला हुआ है। इस मकबरे का निर्माण जहांगीर ने अपने शासनकाल में करवाया था। ए ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, पंडित भीमसेन जोशी निम्न में से किस क्षेत्र से संबंध रखते हैं? ऑप्शन आपके सामने है साहित्य, सामाजिक सेवाएं, शास्त्रीय संगीत, राजनीति। देखिए दोस्तों, पंडित भीमसेन जोशी का संबंध शास्त्रीय संगीत से है, इसलिए सी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के 10 अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? देखिए दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के 10 अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल 2 वर्ष होता है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ का संबंध किस धर्म से है? देखिए दोस्तों, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ का संबंध बौद्ध धर्म से है, इसलिए डी ऑप्शन आपका राइट है। ये सभी प्रश्न दोस्तों प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, इसलिए इन सभी प्रश्नों को ध्यान से देखते हुए चलिए। यदि कोई देश अपनी मुद्रा का अवमूल्यन करता है तो देखिए दोस्तों, यदि कोई देश अपनी मुद्रा का अवमूल्यन करता है तो निर्यात सस्ता तथा आयात महंगा हो जाता है। ए ऑप्शन आपका राइट है। देखिए दोस्तों, अवमूल्यन वह प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत कोई देश जानबूझकर अपनी देश की मुद्रा का मूल्य डॉलर के मुकाबले कम कर देता है, इससे निर्यात को बढ़ावा मिलता है। अवमूल्यन के दौरान दोस्तों विदेशी वस्तुओं की कीमत बढ़ जाती है, इससे विदेशी वस्तुओं की मांग कम हो जाने से आयात पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। निम्न में से कौन सी अधातु अपनी तरलीय अवस्था में अपरूपता प्रदर्शित करती है?
देखिए दोस्तों, सल्फर अधातु जो है, यहाँ पर बी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। सल्फर अधातु अपनी तरली अवस्था में अपरूपता प्रदर्शित करती है, बी ऑप्शन आपका राइट है। अगला प्रश्न है, रागिनी किस राज्य की लोकप्रिय गीत शैली है? देखिए दोस्तों, रागिनी हरियाणा राज्य की लोकप्रिय गीत शैली है, सी ऑप्शन आपका राइट है। इसे दोस्तों हरियाणवी नृत्य के साथ गाया जाता है। प्रतिस्पर्धात्मक रूप से इस गीत शैली का आयोजन विभिन्न शैक्षणिक संस्थानों में किया जाता है। सी ऑप्शन आपका राइट है। निम्न में से कौन सी सीमा रेखा रेडक्लिफ रेखा कहलाती है? देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी ऑप्शन, भारत तथा पाकिस्तान। याद रखिएगा, रेडक्लिफ लाइन भारत और पाकिस्तान के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बनाती है। विभाजन के बाद 17 अगस्त 1947 को दोनों देशों के मध्य रेडक्लिफ लाइन निर्धारित की गई थी। सी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, दीपिका कुमारी का संबंध निम्न में से किस खेल से है? देखिए दोस्तों, दीपिका कुमारी भारतीय महिला तीरंदाज हैं जो झारखंड राज्य से संबंधित हैं। ए ऑप्शन आपका राइट है, तीरंदाजी। आगे बढ़ते हैं, इबोला शब्द से आप क्या समझते हैं? देखिए दोस्तों, इबोला शब्द पश्चिम अफ्रीका में एक विषाणु रोग है। यहाँ पर दोस्तों ए ऑप्शन आपका राइट है, पश्चिम अफ्रीका में एक विषाणु रोग प्रकोप। यह दोस्तों एक संक्रामक रोग है जो मरीज के संपर्क में आने से फैलता है। इस रोग के प्रमुख लक्षण उल्टी, दस्त, बुखार, सिरदर्द, रक्तस्राव एवं आंखें लाल होना आदि हैं। ए ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, एड्स का विषाणु किसकी वृद्धि को प्रभावित करता है? तो देखिए दोस्तों, एड्स का विषाणु रक्त में टी कोशिका की वृद्धि को प्रभावित करता है, इसलिए सी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में कौन नाइट्रोजनीय उर्वरक नहीं है? देखिए दोस्तों, सुपर फास्फेट एक नाइट्रोजनीय उर्वरक नहीं है, डी ऑप्शन आपका राइट है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, परम शून्य ताप की वह स्थिति है जिस पर, देखिए दोस्तों, परम शून्य ताप की वह स्थिति है जिस पर गैसों में आणविक गति घटने लगती है। ए ऑप्शन आपका राइट है, गैसों में आणविक गति घटने लगती है, ए ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, नीरज चोपड़ा का नाम किस खेल से जुड़ा है? देखिए दोस्तों, नीरज चोपड़ा भारत के जेवलिन थ्रो अर्थात भाला फेंक के खिलाड़ी हैं। यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट है। 2018 के गोल्ड कोस्ट में होने वाले राष्ट्रमंडल खेलों में नीरज ने जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता। ऐसा करने वाले ये जेवलिन थ्रो के पहले भारतीय खिलाड़ी हैं, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, ध्वनि तरंगों में कौन सा शब्द जुड़ा हुआ नहीं है? देखिए दोस्तों, कैंडेला शब्द ध्वनि तरंगों से जुड़ा नहीं है। कैंडेला दीप्त तीव्रता का एसआई मात्रक है, सी ऑप्शन राइट है। आगे बढ़ते हैं, भारतीय सिविल सेवा किसके शासन के दौरान आरंभ की गई थी? तो देखिए दोस्तों, भारतीय सिविल सेवा कॉर्नवालिस के शासन के दौरान आरंभ की गई थी। और याद रखिएगा, भारतीय सिविल सेवा का जनक कॉर्नवालिस को माना जाता है।
डी ऑप्शन आपका राइट है। तो इस प्रकार से दोस्तों आज की यह क्लास यहीं पर समाप्त होती है। यह क्लास आपको कैसा लगा आप लोग जरूर बताइए। ये सभी प्रश्न प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए थे। आशा है यह क्लास आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताइए।